हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 25 नवंबर से लेकर 1 दिसंबर तक की आपकी Tarot Readings हैं, tarotpredictions हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी आपका साप्ताहिक राशिफल शुरू करते हैं। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो एक से ज़्यादा चीज़ों में आप इन्वॉल्व हैं या फिर एक से ज़्यादा चीज़ें आपको करनी पड़ रही हैं और कहीं इन्हीं सब चीज़ों में एक बैलेंस आप लाना चाह रहे हैं और थोड़ा सा एफर्ट लग रहा है, थोड़ी सी मेहनत लग रही है, लेकिन बहुत ही फन मज़ा मस्ती के साथ आप हर चीज़ को मैनेज कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पूरी तरीके से आप किसी भी एक चीज़ पे फोकस नहीं कर रहे हैं, कभी कुछ और कभी कुछ, इस तरीके की एक एनर्जीज रह सकती हैं, यानी कि इन एंड आउट किसी चीज़ से आप होते हुए दिख रहे हैं, अप एंड डाउन चीज़ें किसी लेवल पे होती हुई दिख रही हैं, पूरी तरीके से एक स्टेबिलिटी नहीं महसूस कर रहे हैं या फिर नहीं इस वीक रह रही है। क्योंकि ये मनी का कार्ड है तो हो सकता है कि मनी से रिलेटेड भी आदान प्रदान एक्सचेंज इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा इमोशनली मेंटली आप लो फील कर सकते हैं। देखिए king of cups is a very very positive card. मैं ये बात इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है, या तो बहुत एक लव, केयर, प्यार, मोहब्बत आप किसी के लिए महसूस कर रहे हैं या फिर किसी से आप इसी तरीके की लविंग केयरिंग एनर्जीज एक्सपेक्ट कर रहे हैं, चाह रहे हैं और उस तरीके से आपको नहीं मिल रही है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट में किसी खास लव्ड वन की वजह से छोटे मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं या फिर ओवरऑल ही फिर से मैं कहूँगी एक इमोशनल सेटिस्फेक्शन, एक इमोशनल हैप्पीनेस नहीं उस तरीके से रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कहीं excessive eating drinking merry making हो रही है, यानी कि आप उस तरीके से अपनी डाइट को नहीं फॉलो कर पा रहे हैं, उस तरीके से अपने एक खाने पीने के रूटीन को नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। Again nothing bad in personal front, but yes you know बहुत ग्रेट चीज़ें नहीं रहती हुई दिख रही हैं या फिर कोई मेजर अचीवमेंट भी नहीं रहती हुई दिख रही है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकरी का कार्ड है और इस कार्ड के हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है लवर्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ डिसएग्रीमेंट, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रह रहा है, या फिर और प्रोफेशनल्स जो आपके प्रोफेशन से कनेक्टेड हैं उनके साथ किसी भी तरीके का मतभेद, हम हिंदी में कह सकते हैं या इंग्लिश में फिर से मैं कहूँगी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रहता हुआ दिख रहा है, एक गैप आता हुआ दिख रहा है। एंड कुछ के लिए हो सकता है आपके कोई कुलीग हैं, कोवर्कर हैं, या फिर अगर आप किसी की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं रोमांटिक वे में तो उनके साथ भी छोटे-मोटे इश्यूज, मसले, मिसकम्युनिकेशन या फिर एक गैप इस वीक रह सकता है। एंड दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस भी आप लेना चाह रहे हैं प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड, और कहीं आप वो डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं, हार्ट और माइंड में एक जंग, एक दुविधा रह रही है। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, listen to your heart. Otherwise you know देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में हमें थोड़ा सा लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाहिए, माइंड की ज़्यादा, दिल की कम सुननी चाहिए। मतलब मैं ये नहीं कह रही कि दिल की ना सुने, दिल की तो हमेशा ही सुननी चाहिए, but yes logical mind professional front में ज़्यादा हमें एक्टिव रखना चाहिए। बट इस वीक आपने प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़ा सा दिल की ज़्यादा सुननी है। उस चीज़ को चूज़ करें जिसके लिए आप बहुत पैशनेट हैं, बहुत आप इंजॉय करते हैं और बहुत आप लव करते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स बहुत ही डेयरिंग, करेजियस, बोल्ड एनर्जीज़ की बात करती है और इसी तरीके की या तो आपकी एनर्जीज पर्सनल फ्रंट में रह रही हैं या फिर कोई फीमेल या मेल भी हो सकते हैं जिनकी फेमिनिन एनर्जीज़ हैं, बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर आपको बहुत मोटिवेट कर रहे हैं आपके गोल, मकसद को अचीव करने के लिए। कभी-कभी होता है ना, हम थोड़ा सा लो फील कर रहे होते हैं, लेकिन कोई लव्ड वन या फिर कोई भी क्लोज वन हमें इतना मोटिवेट करता है कि हमारे अंदर भी वो जोश आ जाता है, हमारे अंदर भी वो एक पॉजिटिव एनर्जी, मोटिवेटिंग एनर्जी आ, आ जाती है। तो या तो कोई इंसान है आपके पर्सनल फ्रेंड में जो आपको मोटिवेट कर रहे हैं, या फिर एक सेल्फ मोटिवेशन बहुत ज़्यादा जो भी आप कर रहे हैं उसके लिए रहते हुए दिख रही है। Courageous decisions, bold decisions, choices आप ले सकते हैं और थोड़ा सा एक्सट्रोवर्ट इस वीक आप रह सकते हैं, यानी कि जो भी आप फील कर रहे हैं उसको एक्सप्रेस कर रहे हैं, जो भी चाह रहे हैं उसके लिए आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। All in all personal front ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे।
तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट कर रहा है, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट में आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में लव रिलेशनशिप्स, इनफैक्ट देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में लव रिलेशनशिप्स नहीं होते हैं, लेकिन जो भी लोग हमारे साथ काम करते हैं, हमारे लिए काम करते हैं, को वर्कर्स, कोलीग्स या बाकी के जो प्रोफेशनल्स हमारे प्रोफेशन से कनेक्टेड होते हैं, उनके ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, उनसे रिलेटेड एक हैप्पीनेस ज़्यादा आती हुई दिख रही है या फिर वो ज़्यादा अहम रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से ज़्यादा कनेक्शंस आपके लिए अहम रह रहे हैं। क्योंकि ये कार्ड पास्ट को भी रिप्रेजेंट करता है। कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है कि पास्ट का कोई इंसान आपकी करंट लाइफ में आ रहा है और कहीं एक इमोशंस, फीलिंग्स आप महसूस कर रहे हैं उनके लिए। एंड देखिए प्रोफेशनल वे में हो सकता है कि आप इमोशंस, फीलिंग्स महसूस कर रहे हैं, लेकिन कहीं एक बहुत शेयरिंग एंड केयरिंग वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, या फिर आप पास्ट के किसी इंसान, company, work place, event, organisation को याद कर रहे हैं या उनसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं या फिर उनको आप रेफ़र कर रहे हैं। तो ऑल इन ऑल कहीं इस वीक प्रोफेशनल फ्रंट में emotions, feelings, sentiments, love, care, exchange of love care ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है। ये कार्ड एंडिंग की बात करता है, जैसे कि इस कार्ड को आप देख पा रहे हैं, जो रात है वो नीचे है और ये जो येलो येलो है ये ऊपर है। और कहीं अगर आप देखें तो फिगर के ऊपर, फिगर को जो सोर्ड्स लगी हुई हैं वो भी नीचे की तरफ जा रही हैं, यानी कि गिर रही हैं। तो इस हिसाब से देखें, देखिए ये कार्ड एक बहुत पॉजिटिव वे में नई बिगनिंग की के होने की बात करता है। और इनफैक्ट ये कार्ड कहता है पीछे जो भी इश्यूज, मसले थे वो किसी लेवल पे इस वीक रिजॉल्व होंगे। हालांकि देखिए ten of swords is not a very positive card, तो रिजॉल्व होंगे लेकिन फिर भी कुछ इश्यूज, मसले रह सकते हैं। बट येस, एक पॉजिटिव तरीके से बिगनिंग, एक पॉजिटिव तरीके से नई शुरुआत किसी चीज़ को लेकर या तो हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं। और जो भी चीज़ें पीछे आपको परेशान कर रही थी, हर्ट कर रही थी, बॉदर कर रही थी, वो या तो फेड अवे हो रही हैं, खुद से ही ख़त्म हो रही हैं, या फिर आप ख़त्म करना चाह रहे हैं। तो all in all broader level के लिए इस हिसाब से देखें तो ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके के चेंजेस रह सकते हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग चल रही है। कुछ के लिए हो सकता है पीछे किसी भी चीज़ में अटका हुआ महसूस कर रहे थे, उसमें से बाहर निकल रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है इमोशनल मेंटल लेवल पर आप स्टक फील कर रहे थे और उससे आप बाहर निकल रहे हैं। तो देखिए, फिर से कहूँगी किसी भी तरीके के चेंजेस रह सकते हैं और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि change of place, change of office, change of team, change of project, change of job, इस तरीके से भी you know changes आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहे हैं। अब देखिए, किसी भी तरीके की डायरेक्ट इनडायरेक्ट एनर्जी इसी से रिलेटेड आपके प्रोफेशनल फ्रंट में फिर से मैं कहूँगी रह सकती है। ये जनरल रीडिंग है तो पॉसिबल नहीं है कि मैं स्पेसिफिकली सब कैंसेरियंस के लिए बताऊँ कि क्या रहेगा, बट येस you know जो भी पीछे इश्यूज थे, मसले थे, उनको पीछे छोड़कर कहीं आप बेटरमेंट की तरफ जा रहे हैं या फिर अपने गोल, अपने मकसद की तरफ जा रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है। ये कार्ड कहता है कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर आप स्टक महसूस कर रहे थे, अटका हुआ महसूस कर रहे थे, डिसीजन चॉइसेस नहीं ले पा रहे थे आप। अगेन देखिए, पर्सनल फ्रंट में डिफरेंट तरीके की एक स्टक एनर्जीज थी, प्रोफेशनल फ्रंट में डिफरेंट तरीके की थी और कहीं दोनों ही फ्रंट्स में उन एनर्जी से आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। अगेन देखिए, पर्सनल फ्रंट की बात करें तो हो सकता है आप बहुत सारी चीज़ें देख के अनदेखा कर रहे थे, सुन के अनसुना कर रहे थे, आप फिर से मैं कहूँगी एक्शन नहीं ले रहे थे, इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे, आप डिसीजन चॉइसेस नहीं ले पा रहे थे, तो इसी एनर्जी में से आप खुद को बाहर निकालते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए, कुछ बहुत ग्रेट पर्सनल फ्रंट में नहीं हो रहा है, लेकिन ये इस पीछे जो चीज़ें आपको बॉदर कर रही थी उन एनर्जी से आप बाहर निकल रहे हैं और इस हिसाब से देखें तो ये हफ्ता आप लोगों के लिए ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, यानी कि सी ग्रीन, सी ब्लू, वो आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखिए कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सन रिवर्स और सन का कार्ड कहीं Tarot में पॉजिटिविटी की बात करता है, victory, success, enthusiasm, excitement, happiness, joy, इन सभी चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। और ये सभी चीज़ें डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है तो इन्हीं से ही रिलेटेड एक मिसिंग फीलिंग भी रह सकती है। एग्जाम्पल के तौर पे सक्सेस डिले हो रहा है, यानी कि आपको लग रहा है सक्सेस मिल जाएगा, लेकिन छोटे मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं, छोटी मोटी डिलेज रह रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है आपको सक्सेस मिल गया लेकिन लोग जेलस फील कर रहे हैं या फिर आपके मन में एक डर आ गया, इनसिक्योरिटी आ गई, पता नहीं इसको आप कब तक मेंटेन कर पाएंगे। मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ। इस तरीके की एनर्जीज अगेन रहेंगी जहाँ पे अच्छी चीज़ें हैं लेकिन पूरी एक हैप्पीनेस, पूरी एक जॉय, पूरी एक सेटिस्फेक्शन आप नहीं महसूस कर पा रहे हैं। क्योंकि ये कार्ड क्लैरिटी की भी बात करता है, तो क्लैरिटी या तो आ रही है लेकिन आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, या फिर you know positivity रख तो रहे हैं लेकिन साथ ही साथ डाउट्स भी आ रहे हैं। तो इस तरीके की भी एनर्जीज कुछ लियोज के लिए रह सकती हैं। ऑल इन ऑल देखिए सन का कार्ड कहता है कि बहुत अच्छा ये वीक आपका जा सकता है अगर आप अपनी एनर्जीज़ को सन की एनर्जीज़ के साथ अलाइन करें, सेल्फ डाउट अपने मन में ना आने दें, आप you know अपनी तरफ से पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखते हुए चीज़ों को डील करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है। ये कार्ड डिस्कशंस की बात करता है, कॉन्वर्सेशंस की बात करता है, क्योंकि पेंटिकल्स कॉन्क्रीट लेवल पे प्रैक्टिकल रियलिस्टिक कॉन्वर्सेशंस डिस्कशंस की बात करते हैं, तो कुछ इस तरीके की ही अगेन एनर्जीज इस वीक रह सकती हैं। आप देखिए कितनी बारी हम अपने फ्रेंड्स से या फिर लोगों से मिलते हैं सिर्फ फन मज़ा मस्ती के इंटेंशन से, ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग के इंटेंशन से। कितनी बारी हम अपने काम के लिए मिलते हैं या फिर हमारा कोई लव्ड वन हमसे अपने किसी काम के लिए मिलते हैं या फिर काम का डिस्कशन करने के लिए मिलते हैं। यहाँ पर मैं सिर्फ और सिर्फ आपको एग्जाम्पल दूंगी, जैसे किसी की शादी है तो कौन you know वहाँ पे सॉरी किस वेन्यू में होगा, तो वेन्यू वालों से बात करनी पड़ती है और क्या वहाँ पे खाना पीना रहेगा, वो एक जब हम अपने लव्ड वंस के साथ बैठ के डिस्कस करते हैं तो यहाँ पे बड़ा एक कॉन्क्रीट लेवल पे एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक मुद्दे को लेकर जब डिस्कशन हो रहा होता है तो वो कहीं थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड रिप्रेजेंट करता है। तो इस वीक अगेन मैं कहूँगी खाना पीना फन मज़ा मस्ती पर्सनल फ्रंट में स्पेसिफिकली एक मोटो नहीं रहता हुआ दिख रहा है लोगों से मिलने का, कनेक्ट करने का, बल्कि एक meaningful conversations, meaningful interactions, meaningful discussions reason रह, रहते हुए दिख रहे हैं। जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, या फिर जिस भी फील्ड से रिलेटेड आप का गोल है, मकसद है, जैसे कि मैंने अभी आपको इस शादी का एग्जाम्पल दिया, उनसे आप मिलते हुए कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए वीनस का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखिए कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है two of cups. Two of cups का कार्ड ब्रॉडर लेवल के लिए देखें तो रिलेशनशिप्स को रिप्रेजेंट करता है और इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में रिलेशनशिप्स काफ़ी अहम रहते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, आप उनके साथ ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं। कुछ के लिए जो भी प्रोफेशनल्स आपके प्रोफेशन से रिलेटेड हैं, कनेक्टेड हैं, आप उनसे ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं, आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं। और पीछे कहीं you know again जो भी लोग आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हैं उनके साथ कुछ भी इश्यूज़ मसले रह रहे थे तो वो भी इस वीक रिजॉल्व होते हुए दिख रहे हैं। Overall loving, caring, supportive energies आपके प्रोफेशनल फ्रंट में ज़्यादा रह रही हैं। कुछ के लिए ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग भी रह सकती है। अब रीज़न सब वो उसके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपकी मीटिंग्स किसी रेस्टोरेंट में हो रही हैं, साथ ही साथ खाना पीना हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप कैफ़े में बैठ के अपना काम कर रहे हैं। अगेन जो दो एग्जांपल्स मेरे माइंड में आए, मैंने कहा सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन ओवरऑल फिर से मैं कहूँगी प्रोफेशनल फ्रंट में मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों पे आप उतना फोकस नहीं कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मटेरियलिस्टिक गेन्स आपको नहीं हो रहे हैं, हो सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, लेकिन आपका फोकस एरिया वो नहीं है इस वीक। इस वीक आपके कोलीग्स, कोवर्कर्स या फिर you know broader level के लिए लोग आपके लिए ज़्यादा अहम रह रहे हैं, आपका ज़्यादा फोकस एरिया है एंड उन्हीं से ही रिलेटेड कहीं चीज़ें बेटर इस वीक होती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर एक प्रेशर बर्डन आप महसूस कर रहे थे, इस वीक या तो आप अपना प्रेशर बर्डन कम कर रहे हैं, हो रहा है, या फिर बहुत ज़्यादा ही आपने अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ले ली हैं। देखिए यहाँ पे टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड रिवर्स है, तो ओवरऑल टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड प्रेशर बर्डन की बात करता है। क्योंकि ये रिवर्स है तो कुछ के लिए हो सकता है आप कैसे अपने प्रेशर बर्डन को लाइट करें, आप उस पर फोकस करें। कुछ के लिए हो सकता है आप ओवर प्रेशराइज हो रहे हैं, कहीं एक बैलेंस्ड you know energies इस कार्ड की नहीं इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। अब देखिए आप ऑलरेडी अपना प्रेशर बर्डन कम कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन ओवर किसी भी चीज़ को लेकर आप प्रेशराइज महसूस कर रहे हैं तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए जब भी ऐसी एनर्जीज होती है उस टाइम हम नहीं रियलाइज़ कर पाते हैं, लेकिन इसी की वजह से फिर फिजिकल बॉडी में इश्यूज मसले होने शुरू हो जाते हैं। और जब स्टार्टिंग होती है तो बहुत ईजीली हम चेक करके करेक्ट कर पाते हैं, जब बहुत टाइम तक हम ऐसी एनर्जीज़ में रहते हैं तब फिर लॉन्ग रन में बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं। तो अगर अभी-अभी कुछ ऐसा महसूस हो रहा है तो आप तुरंत उसको लाइट करें, और अगर बहुत टाइम से चल रहा है तो भी इनफैक्ट दोनों ही सिनेरियोज़ में फिर से मैं कहूँगी कैसे आप अपने बर्डन को कम करें, कैसे आप अपने आप को ईजी करें, उस पर आप ज़रूर फोकस करें।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं यानी कि सी ग्रीन, सी ब्लू आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था वर्गोस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखिए कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है जस्टिस रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कोई डिसीजन, कोई चॉइस हो सकता है आपको लेना पड़े और आप बहुत ही लॉजिकली हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करते हुए ही डिसीजन और चॉइस लेना चाह रहे हैं, लेकिन शायद आप बहुत क्लियरली प्रोज एंड कॉन्स को नहीं जज कर पा रहे हैं, नहीं समझ पा रहे हैं और इसीलिए शायद डिसीजन चॉइस लेने में भी कुछ इश्यूज़, कुछ मसले रह सकते हैं। ओवरऑल के लिए देखें तो ये कार्ड कहता है कि आपको ऐसे लग सकता है कि चीज़ें आपके साथ फेयर नहीं हो रही हैं, जो आप डिज़र्व कर रहे हैं वो आपको नहीं मिल रहा है। तो देखिए इस चीज़ को ज़्यादा महसूस कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूं ये सिर्फ़ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज़ हैं, पूरी आपकी लाइफ की एनर्जीज़ नहीं हैं। और जितना आप क्लैरिटी लेकर आएंगे उतना ही चीज़ों को भी आप बेहतर कर पाएंगे। इक्का दुक्का लोगों के लिए ये भी हो सकता है किसी लीगल इशू में आप इन्वॉल्व हैं, उसकी वजह से इश्यूज़ हो रहे हैं। एंड यस, देखिए बहुत कुछ ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है, लेकिन बहुत ग्रेट भी इस वीक नहीं चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप कुछ रूल्स को तोड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा आप रूल्स को नहीं फॉलो करते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है। अब देखिए इस कार्ड को देख के बिल्कुल भी परेशान ना हो, क्योंकि जैसे कि अभी मैंने आपको बताया ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इस वीक की रीडिंग है। तो इस वीक कहीं you know personal front में आप बहुत हाई एक्सपेक्टेशन किसी भी इंसान, किसी भी चीज़, किसी भी सिचुएशन से ना रखें, क्योंकि देखिए अगर हम ब्रॉडर लेवल के लिए देखें तो दो ही चीज़ें हमें तकलीफ़ देती हैं, एक हमारी अटैचमेंट एंड दूसरी हमारी एक्सपेक्टेशन। और अगर इस वीक के लिए आपने अपनी एक्सपेक्टेशंस लो रखी तो आप हर्ट नहीं होंगे, लेकिन अगर किसी भी इंसान चीज़ से आपकी एक्सपेक्टेशंस रहीं, चाहे बहुत ही मामूली सी एक्सपेक्टेशंस हो, आप हर्ट हो सकते हैं, आप परेशान हो सकते हैं। और ये भी हो सकता है लिब्रास कि आप बहुत ज़्यादा सेंटिमेंटल, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो रहे हैं, जहाँ पे छोटी-छोटी सी चीज़ें आपको हर्ट कर रही हैं। तो अगर ऐसा आप पाएँ, ज़रूर अपने आप को चेक करके करेक्ट करें। ओवरऑल के लिए अगर आप अपने आप को इमोशनली स्ट्रांग बनाते हैं, आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव नहीं होते हैं और you know बहुत उम्मीदें इस वीक से नहीं रखते हैं, तो ये वीक ठीक ठाक जाएगा, नहीं तो फिर थोड़ा सा आप परेशान हो सकते हैं। और देखिए ओवरऑल के लिए अगेन थ्री ऑफ सोर्ड्स के हिसाब से मैं कमिंग वीक को देखूं तो ये कार्ड कहता है कि जिस तरीके से आपने ये वीक प्लान किया है उस तरीके से हो सकता है चीज़ें ना हों।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था लिब्रास आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट रहता हुआ दिख रहा है। अपने गोल मकसद को लेकर आप काफ़ी मोटिवेटेड रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कोई नई बिगनिंग या तो हो रही है, कुछ के लिए हो सकता है आप नई बिगनिंग कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है ग्रोथ प्रोग्रेस हो रही है, कुछ के लिए हो सकता है कैसे ग्रोथ प्रोग्रेस हो आप उस पर फोकस कर रहे हैं। तो जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है बहुत हाई ऑन एनर्जी आप रहते हुए दिख रहे हैं, बहुत एक एक्साइटमेंट रहती हुई दिख रही है। ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है। तो कहीं देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए वॉन्ड्स के कार्ड हैं। प्रोफेशनल फ्रंट में मैंने आपको बताया बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट रह सकती है और कहीं पर्सनल फ्रंट के लिए क्योंकि वॉन्ड्स का कार्ड रिवर्स है तो एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन में एक बैलेंस्ड एनर्जीज नहीं रहती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप ओवर मोटिवेटेड हैं, ओवर एंथुजियास्टिक एक्साइटेड हैं, कुछ के लिए हो सकता है एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट थोड़ा सा लो है। And similarly eight of wands का कार्ड मूवमेंट की बात करता है, स्पीड की बात करता है और इनमें भी एक बैलेंस नहीं रहता हुआ दिख रहा है। या तो बहुत ही तेज़ी से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं और आपको लग रहा है कि आप अपनी स्पीड नहीं मैच कर पा रहे हैं, या फिर चीज़ें इतनी स्लो हैं कि आपको थोड़ा सा एक you know restlessness, anxiety हो रही है। ओवरऑल के लिए eight of wands is not a negative card, तो कुछ भी गलत नहीं होता हुआ दिख रहा है, बट इन्हीं एनर्जीज से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, मसले रह सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जुपिटर प्लैनेट का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए सेजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आ रही है या फिर कैसे एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आए आप उस पर फोकस कर रहे हैं। मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें आपके लिए या तो अहम रहती हुई दिख रही हैं या फिर इन्हीं की तरफ से एक गेन फ़ायदा हो रहा है या फिर कैसे एक you know financial level पे गेन हो, फ़ायदा हो, आप उस पर फोकस कर रहे हैं। All in all professional front से रिलेटेड ये भी काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। आप अपने वर्क, अपने काम पे बहुत ज़्यादा फोकस, बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करते हुए दिख रहे हैं, बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ें करते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे क्वीन का कार्ड है। तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई फीमेल या मेल जिनकी फेमिनिन एनर्जीज़ हैं उनकी तरफ से बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एक सपोर्ट, एक कोऑपरेशन आपको मिलती हुई दिख रही है। ऑल इन ऑल फिर से मैं कहूँगी प्रोफेशनल फ्रंट काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, specifically with regards to money, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है। टेन ऑफ कप्स का कार्ड Tarot में कहीं फैमिली को रिप्रेजेंट करता है, हैप्पीनेस जॉय को रिप्रेजेंट करता है, खाना पीना, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग को रिप्रेजेंट करता है। और यही सब चीज़ें आपके पर्सनल फ्रंट में रह रही हैं क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है, तो इन्हीं से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, मसले भी रह सकते हैं। कभी-कभी होता है ना कि बहुत एक हैप्पीनेस है लेकिन उतना कंफर्ट नहीं है किसी भी रीज़न की वजह से, या फिर you know हम अपने लव्ड वंस की कंपनी इंजॉय तो कर रहे हैं लेकिन छोटे मोटे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो रहे हैं, छोटे मोटे उनके साथ डिसएग्रीमेंट्स हो रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ, सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस होंगी, डिफरेंट सर्कमस्टांसेस होंगे, लेकिन कहीं पर्सनल फ्रंट में भी ओवरऑल के लिए एक हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन रहती हुई दिख रही है। फैमिली आप लोगों के लिए अहम रहती हुई दिख रही है। और देखिए जो हमारे लव्ड वंस, क्लोज वंस होते हैं वो भी एक फैमिली की तरह होते हैं, उनके साथ आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं। और फिर से कहूँगी साथ ही साथ छोटे मोटे इश्यूज़ भी relationships, family, eating, drinking, merry making, celebration से रिलेटेड भी रह सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन आप लोगों के लिए इस वीक लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। ये कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक ट्रैवल या फिर ट्रांसपोर्टेशन, व्हीकल या किसी भी तरीके की मूवमेंट, शिफ्ट से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं और इसकी वजह से या फिर कोई और भी सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस, रीज़न रह सकता है जिसकी वजह से एक एंक्शियसनेस, एक रेस्टलेसनेस भी आप महसूस कर सकते हैं। तो देखिए knight of wands is not a negative card, it is a positive card, लेकिन इस वीक ये कार्ड रिवर्स है और इसीलिए मैंने आपको कहा कि छोटा मोटा रेस्टलेसनेस, एंक्शियसनेस रह सकती है।
एंड ब्रॉडर लेवल के लिए देखें तो जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, तो आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, उससे रिलेटेड इश्यूज़ हैं, या फिर किसी चीज़ में आप स्टक महसूस कर रहे हैं, उसमें से बाहर निकलना चाह रहे हैं, नहीं निकल पा रहे हैं। और ओवरऑल के लिए देखिए किसी भी तरीके के चेंजेस या तो आ रहे हैं उनको आप एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं, या फिर चेंजेस आप चाह रहे हैं हो नहीं पा रहे हैं, तो इससे रिलेटेड फिर से मैं कहूँगी छोटे मोटे इश्यूज़ मसले रहेंगे। कोई भी मेजर चीज़ या फिर मेजर मसला इस वीक प्रोफेशनल फ्रंट में कार्ड्स के हिसाब से नहीं रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं बहुत ही एक अनफेयर एनर्जीज़ की बात करता है, किसी लेवल पे किसी तरीके की एक मैनिपुलेशन भी होने की बात करता है। अब देखिए फिर से जनरल रीडिंग है, सब कैप्रिकॉन्स के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए देखें कैप्रिकॉन्स आपको ऐसे लग सकता है ये आप डिजर्व नहीं करते थे, ये आपके साथ ठीक नहीं हो रहा है, फेयर नहीं हो रहा है। अब कुछ के लिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं जो आपके फेवर में नहीं है, या फिर जैसे आपने एक्सपेक्ट किया वैसे इस वीक चीज़ें नहीं हो रही हैं। कुछ के लिए कोई इंसान हो सकता है जिनसे आपने इस तरीके का बिहेवियर, इस तरीके का एक रिस्पॉन्स नहीं एक्सपेक्ट किया और वो आपको हर्ट कर रहा है। तो इस वीक आप you know किसी भी चीज़ में जो आपको लगता है कि इश्यूज़ हो सकते हैं, मसले हो सकते हैं, उसमें खुद को ना इन्वॉल्व करें। थोड़ा सा अगर आप, फिर से मैं कहूँगी, किसी भी तरीके का ड्रामा से या फिर आर्ग्यूमेंट या इश्यूज़ मसलों से विड्रॉ करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि अगर किसी भी ऐसी चीज़ में आपने खुद को इन्वॉल्व किया तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। ये एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप सोच ज़्यादा रहे हैं लेकिन कर नहीं रहे हैं। होता है ना कभी-कभी हमारे माइंड में बड़ा ही क्लियर विजन होता है, हम क्या चाहते हैं, हमें क्या करना चाहिए, लेकिन हम एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे होते हैं, जिसकी वजह से हम अपने मकसद, अपने गोल को नहीं अचीव कर पाते हैं। तो देखिए विजन क्रिएट कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन साथ ही साथ एक्शन इनिशिएटिव्स भी ज़रूर लें अगर आप चाहते हैं कि आप अपने गोल, अपने मकसद को मैनिफेस्ट कर पाएँ। एंड दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि आप थोड़े से ज़्यादा इमोशनल, थोड़े से ज़्यादा सेंटिमेंटल, सेंसिटिव चीज़ों को लेकर हो रहे हैं और जब भी, भी हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं हम हर्ट होते हैं और फिर हम खुद ही को परेशान भी करते हैं। तो ऐसा अगर आप पाएँ तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। Overall knight of cups is not a negative card, बस ये कार्ड हमें रिमाइंड कराता है कि जो भी हम सोच रहे हैं वो बहुत अच्छा है, लेकिन शायद हम एक्शन नहीं ले रहे हैं, जो कि लेना बहुत बहुत ज़रूरी है।
और कहीं फिर से मैं कहूँगी एक practical realistic action initiatives required हैं, जो भी आप सोच रहे हैं या जो भी आपका गोल है, मकसद है उसको पाने के लिए। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि शायद आप थोड़ा सा खर्चा कर रहे हैं और खर्चा ज़रूरी नहीं है कि किसी गलत चीज़ पे हो रहा है, बट फिर भी थोड़ा सा पॉज करके ज़रूर चेक कर लें जो भी चीज़ों पे खर्चा हो रहा है वाकई में उनकी आपको ज़रूरत है या फिर आप सिर्फ एक लाइफस्टाइल मेंटेन करने के लिए या you know आपके पास पैसे हैं उनको स्पेंड करने के लिए खर्चा कर रहे हैं। तो देखिए खर्चा करना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन हर चीज़ को जब हम बैलेंस तरीके से करते हैं तो फिर ओवरऑल लाइफ हमारी इजी रहती है। एंड दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि शायद आप किसी पे भी अपनी किसी भी चीज़ के लिए बियॉन्ड द पॉइंट डिपेंड नहीं होना चाह रहे हैं, इंडिपेंडेंटली चीज़ों को करना चाह रहे हैं, चाहे फिर वो कोई चीज़ एंजॉय करना हो या फिर कोई काम हो, और शायद उस तरीके से इंडिपेंडेंटली आप नहीं कर पा रहे हैं, यानी कि एक डिसिप्लिन नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, एक बहुत सिस्टमैटिक ऑर्गेनाइज तरीके से चीज़ों को नहीं कर पा रहे हैं। एंड कुछ के लिए ये भी हो सकता है कोई हॉबी है आपकी जिसको आप परस्यू करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं, छोटे मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं। Again nine of pentacles is not a negative card, but ये कार्ड जब रिवर्स आता है तो ज़रूर मैं कहती हूँ कि खर्चा किस चीज़ पे कर रहे हैं उसके लिए एक अवेयरनेस रखें या फिर उसको चेक कर लें। अगर आपको लगे कि भाई ठीक जगह पे खर्चा कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको लगे कि ये खर्चा आप अवॉइड कर सकते हैं या फजूल का है तो उसको ज़रूर चेक करके करेक्ट कर लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एम्प्रेस रिवर्स। देखिए empress is very very positive card, ये कंफर्ट लग्जरी को रिप्रेजेंट करता है, कहीं you know positive outcome positive result की भी बात करता है। लेकिन इस वीक ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है, तो कहीं जो भी चीज़ के लिए पीछे आपने बहुत मेहनत करी, बहुत एफर्ट किया, और अगर आप इस वीक एक positive outcome positive result expect कर रहे हैं तो मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही कि आपको पॉजिटिव आउटकम रिजल्ट नहीं मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा, लेकिन इस वीक छोटे मोटे डिलेज हो सकते हैं, चीज़ें पोस्टपोन हो सकती हैं इसी से ही रिलेटेड, और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी उतना एक कंफर्ट आप नहीं महसूस कर रहे हैं, यानी कि किसी भी तरीके का डिस्कम्फर्ट रह सकता है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। एम्प्रेस कहीं मदर को रिप्रेजेंट करती है, तो कोई भी इंसान मेल या फीमेल जिनकी मदरली एनर्जीज हैं, बहुत केयरिंग नर्चरिंग हैं, उनके साथ छोटे मोटे इश्यूज मसले रह सकते हैं।
और ये कोई भी इंसान आपके प्रोफेशनल फ्रंट में या फिर पर्सनल फ्रंट से भी हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं छोटे-मोटे इश्यूज मसले की बात करता है। अगेन देखिए, सबके लिए ये इश्यूज मसले डिफर करेंगे, लेकिन कहीं ये कार्ड मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों को ज़्यादा रिप्रेजेंट करता है, तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड अगेन मैं कहूँगी इश्यूज रह सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आप कोई बड़ी चीज़ परचेज़ करना चाह रहे हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि पैसे थोड़े से कम पड़ रहे हैं। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि आप किसी से उधार लेना चाह रहे हैं, आपको उधार नहीं मिल रहा है, या जो भी मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें होती हैं उनको उतना आप नहीं इंजॉय कर पा रहे हैं। कुछ के लिए कोई इंसान भी हो सकते हैं जिनसे आपकी बड़ी एक्सपेक्टेशंस हैं, उनकी तरफ से वो आपको रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, वो आपको उतना अटेंशन नहीं दे रहे हैं। तो देखिए, इस कार्ड के हिसाब से अगर मैं देखूं तो एक अकेलापन आप महसूस कर सकते हैं या किसी भी इंसान की तरफ से एक रिजेक्शन आप महसूस कर सकते हैं। Rejection actually is very very heavy word. आपको ऐसा लग सकता है कि आपका कोई खास लव्ड वन या फिर ओवरऑल जो क्लोज वंस हैं आपको इतना इंक्लूड नहीं कर रहे हैं अपनी चीज़ों में, अपनी लाइफ में, और इसीलिए आप अगेन एक अकेलापन या तो महसूस कर सकते हैं या फिर उनकी तरफ से आपको ऐसे लग सकता है वो आपको इग्नोर कर रहे हैं, आपको निगलेक्ट कर रहे हैं। अब देखिए, ये वीकली रीडिंग है, तो वीकली रीडिंग में बहुत ही छोटे-मोटे इश्यूज मसले होते हैं, तो इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा, नए वीक में हम देखेंगे चीज़ें किस तर-, किस डायरेक्शन में जा रही हैं। बट इस वीक अपने फ्रेम ऑफ माइंड को ज़रूर ज़रूर बहुत पॉजिटिव रखें, क्योंकि थोड़ा सा भी नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड हुआ तो जो भी एक्सटर्नल फ्रंट में चीज़ें हो रही हैं वो आपको ज़्यादा परेशान करेंगी। लेकिन अगर आप सेल्फ को लेकर बहुत कॉन्फिडेंट रहे और पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में रहे तो जो भी एक्सटर्नल फ्रंट में छोटी-मोटी चीज़ें हो रही हैं वो आपको बिल्कुल भी परेशान या बॉदर नहीं कर पाएंगी। एंड Astrology से आप लोगों के लिए the moon का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।